उत्तरप्रदेश की योगी सरकार में भी किसानों को अधिकारियों द्वारा परिशान करने में कोई कभी नहीं छोड़ी जा रही आपको बता दें कि पूरा मामला जनपत शामली के उन्हें तहसील का है जहां टोड़ा बिजली घर पर लगने वाले सभी गाव में बिजली विभाग के अधिकारी द्वारा बिजली बिल बकाया को लेकर किसानों के घर घुसकर उनके केबल काट ले गए बिल बकाया वालों को ना तो किसी तरह का कोई नोटिस ना कोई चेताबनी सीधा उनके घर घुसकर बिजली का केबल काट लिया गया ये काम कर रहे ग्राम वासियों ने बताया कि जई सहाब आते हैं, हाथ में नोटिस थमाते हैं और केबल भी काट कर ले जाते हैं ना तो कोई केबल काटने से पहले कोई नोटिस ना किसी तरह की कोई चेताबनी अगर हम लोगों ने कहा कि हम कलिया पर्सों बिल जमा करा देंगे तो अधिकारियों ने किसी तरह की कोई बात नहीं मानी और केबल तक काट ले गए वहीं जई ने बताया कि ऊपर से आदेश है कि हातों हाथ नोटिस दिया जाए और केबल तक काट ली जाए जिन कंज्यूमर पर 10,000 रुपए से अधिक बिल बकाया है उनको तुरंत नोटिस देकर केबल काट ली गई इस बात से गाम वाले नराज नजर आ रहे हैं गाम वालों ने बताया कि अधिकारी कम से कम नोटिस देकर जानकारी तो देनी चाहिए लेकिन ये तो साथ के साथ नोटिस देकर केबल केबल ही काट ले गए कितने कनेक्शन काट नगें ॐन अच्छन केंवाज इस परकाया है पुर्ड लिए और ऑननोटीस भी दे रहे हैं तो इसमें नोटीस देने में की शाध काले है या पेले नूटिस देना चाहिए बाद में अधानी कैपकाल यहाँ किविल काटा जाते हैं कि लगिग दाई जहार से उपर वालों के करभं़ चले हैं जिए दजार से उपर उपर के देसाजार से उपर दजार से उपर कर भए होती है जो जमानी करता है जो भी वकाइदार है